Which of the following will gives phenol with CaO and NaOH? Soda lime carboxylic acid है, अगर सोडा लाइम से रिएक्ट करेगा तो डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है। अब देखो कौन सा मैं एसिड लूं, देखो सैलिसिलिक एसिड लेता हूं। सैलिसिलिक एसिड क्या करेगा? What is salicylic acid? Hydroxy benzoic acid called as salicylic acid. अगर हम इसका डिकार्बोक्सिलेशन करवा दें NaOH plus CaO soda lime और हीट कर दो तो डिकार्बोक्सिलेशन से क्या बना होगा? phenol बना होगा प्लस Na2CO3 बना होगा। बात समझ में आई? ऐसी रिएक्शन तो सैलिसिलिक एसिड हो गया पहला वाला। पिक्रिक एसिड आप जानते हो, नहीं ऐसा नहीं होगा, इससे ये नहीं होगा। बताने के लिए मैं बता दूं, this is called as picric acid, NO2 NO2। इसकी रिएक्शन सोडा लाइम वगैरह से रिएक्शन तो क्या करता, सॉल्ट बना लेगा। बेंजोइक एसिड से अगर हम रिएक्शन कर दें तो डिकार्बोक्सिलेशन से बेंजीन बना लेगा। इसका डिकार्बोक्सिलेशन NaOH से CO के प्रेजेंस में करोगे तो बेंजीन बना लेगा। phenol बनाना था, ठीक है, अमीनो एसिड से भी नहीं बना पाएंगे। तो आंसर क्या आया? ए। ऑप्शन क्या हुआ? Salicylic acid.